Hey everyone, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे। तो अभी आज का vlog जो है ना मैंने मॉर्निंग से स्टार्ट किया है और ये vlog तकरीबन 3-4 दिन से जो है ना मैं अपलोड करने की कोशिश कर रही हूँ, पर पता नहीं क्यों नहीं हो पा रहा। फिर अब भी मैंने इसको थोड़ा सा जो है ना कुछ इसमें चेंजिंग्स की हैं, मतलब मैं यूट्यूब पे अपलोड कर रही हूँ तो वो कुछ पता नहीं आगे से क्या कह रहा है, तो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। अभी भी पता नहीं, मैं वॉइस ओवर तो करने बैठ गई हूँ, पता नहीं ये अपलोड हो पाता है कि नहीं हो पाता। तो और इसी टेंशन में जो है ना मैंने आगे जो है ना न्यू vlog भी नहीं रिकॉर्ड किया। तो ये तकरीबन फ्राइडे का है मुझे लगता है ये vlog, तो आज मंडे है, 2-3 दिन हो गए हैं इसी कोशिश में लगी हुई हूँ, बट ये जो है ना हो नहीं पा रहा था। तो चले खैर, अभी जो है ना मैंने दोबारा से वॉइस ओवर किया है, वीडियो को थोड़ा और शॉर्ट कर दिया है, तो देखती हूँ अब होता है कि नहीं होता, या कुछ यूट्यूब पे कल के दिन या परसों के दिन कुछ इशू चल रहा था, पता नहीं क्या था, जो भी अभी दोबारा ट्राई करके देखते हैं। तो अच्छा, यहाँ पे मॉर्निंग जो है ना हो चुकी है, तकरीबन सुबह के 6 साढ़े 6 बजे का टाइम है। यहाँ पे मैंने जो है ना बच्चों को उठा दिया, बच्चे उठ गए हैं, ब्रश वगैरह कर लिया और उन्होंने क्या किया है मतलब रेडी होकर बैठ गए हैं। तो अभी मैं बस उनको फटाफट से ब्रेकफास्ट दूंगी। ब्रेकफास्ट में आज मैं उनको दे रही हूँ, मैंने ना ब्रेड को थोड़ा सा टोस्ट कर लिया और साथ में मैंने जो है ना उनको हाफ फ्राई एग दूंगी। और क्योंकि आगे जो है ना सीजन्स सर्दियों का आ रहा है, तो बच्चों के लिए जो है ना एग्स वैसे भी सर्दी या वो कहते हैं ना सर्दी हो या गर्मी रोज़ खाओ अंडे, तो बस बच्चों के लिए वैसे भी ये सब कुछ ज़रूरी है। तो यहाँ पे अभी सुबह सुबह इतना टाइमिंग जो है ना फास्ट भाग रहा होता है टाइम के, कुछ ना कुछ ब्लंडर्स तो जो है ना सुबह सुबह मॉर्निंग में हमेशा ही हो जाते हैं। तो यहाँ पे बस सैंडविच मेकर में से एग निकालते हुए जो है ना गिर गया था और बस बच्चों का यहाँ पे लंच वगैरह रेडी करके मैंने दे दिया। और यहाँ पे अभी बच्चे जो हैं स्कूल जा रहे हैं और उसके बाद बाकी जो है ना मैं अपने काम शाम जो है बाकी के ख़त्म करूँगी। आज मैं आपके साथ अपनी मॉर्निंग जो है ना वो मॉर्निंग से तकरीबन नाइट तक इस vlog को लेके चलेंगे। तो बस वहीं पे जो है वहाँ तक जो है ना आज को मैं आपको सारा दिन में छोटे छोटे पार्ट्स में जो है ना दिखाऊंगी कि सारा दिन जो है ना कैसे गुजरता है। और यहाँ पे अभी जो है बच्चे चले गए हैं स्कूल, हस्बैंड के जो है ना मैंने कपड़े वगैरह प्रेस किए, उसके बाद मैंने फटाफट से उनके लिए नाश्ता बनाया। नाश्ते में जो है ना मैंने बनाई थी लास्ट नाइट I think मेथी बनाई थी, अब तो मुझे भूल भी गया है ये, मतलब इतने दिनों पहले का vlog है, मुझे याद भी नहीं है कि क्या बनाया था। और यहाँ पे अभी जो है ना हमारी चाय बन रही है। तो उसके बाद यहाँ पे मैंने बाकी हस्बैंड ऑफिस चले गए थे, तो उसके बाद मैंने ना यही एडिटिंग में और इसको अपलोड करने के चक्कर में मेरे 2 घंटे जो है ना वेस्ट हो गए। मैं इतनी परेशान हुई इस बात के लिए। तो यहाँ पे सफाई तो मैंने कर ली थी, तो मैंने कहा था इसको रिलैक्स होकर नेक्स्ट डे देखूँगी। नेक्स्ट डे भी कुछ नहीं हुआ। संडे को भी जो है ना ऐसे ही मेरा निकल गया दिन इसको इसी के अपलोड करने की टेंशन में। अच्छा, तो यहाँ पे कुछ कपड़े रह गए थे फोल्ड करने वाले, वो मैंने किए। अयान को ला के तो मैंने उसको रोटी बना के दी। उसके बाद जो है ना बेटी को ला के तो मेथी वाला पराठा उसको बना के दिया। और दोनों के टाइमिंग में 1-1.5 घंटे का फ़र्क है, तो इसलिए दोनों को जो है ना मुझे बारी बारी लेके आना पड़ता है। और यहाँ पे हो गई है शाम, तो शाम के खाने की तैयारी हम करने के लिए मैं आ गई थी। तो अभी जो है ना मैंने सुबह मॉर्निंग में चने, ब्लैक चने जो है ना भिगोए थे, तो यहाँ पे अभी जो है ना मैंने मिर्च मसाला जो है सारा डाल दिया था। तो और बस इन चनों को जो है ना हल्की हल्की आंच पे जो है ना रख देंगे। ये चने वगैरह जो है ना हल्की आंच पे ज़्यादा अच्छे बनते हैं। और उसके बाद यहाँ पे वही बेसिक मसाले जो नमक मिर्च हल्दी डाल के जो है ना मैंने सब कुछ रख दिया था। और यहाँ पे अभी जो है ना शाम के टाइम है, तो जस्ट अभी मैं ये सब कुछ नीट करके बिस्तर वगैरह और मतलब थोड़ा बहुत जो है ना बच्चों ने आने के बाद कुछ थोड़ा बहुत बिखेरा था, तो उनके बैग्स वगैरह सेट किए। स्टडी करवाने वक्त जो कुछ थोड़ा बहुत जो है ना चीज़ें बिखरी थी वो समेटी। अभी मैं जस्ट समेट के बाहर गई थी और इस जनाब ने जो है ना अगेन बेड के ऊपर सारे टॉयज़ जो है ना बिखेर दिया। और उसके बाद बस बच्चों के साथ यही है कि इधर से उठाओ और उधर से फिर जो है ना बिखेर देते हैं। तो ये सब कुछ करते करते जो है ना मैंने चने वगैरह जो है ना वो पानी जो है उनका ड्राई हो गया था, फिर मैंने उनको फटाफट से भून लिया। साथ साथ जो है ना मैंने वॉशिंग मशीन भी लगाई हुई थी और यहाँ पे भूनने के बाद जो है ना मैंने इनमें पानी डाला और थोड़े से कपड़े थे, तो सुबह संडे था तो फिर मैंने जो है ना, नहीं संडे नहीं तकरीबन, अच्छा ये vlog ही मतलब फ्राइडे का है, तो जो है ना इतने दिन पहले का है, तो अब जो है ना बिल्कुल भी माइंड में जो है ना मतलब वो सैटरडे वाली जो है ना वो चल रही है। तो यहाँ पे अभी जो है मैंने जो है ना चावल भी बना लिए थे साथ ही, और सिर्फ रह गया था कोरिएंडर डालना चनों के ऊपर। उसके बाद हम सब ने जो है ना खाना एंजॉय किया, थोड़ा सा सैलड भी साथ बना लिया था। तो यहाँ पे अचार था, सैलड था, प्याज और खीरा, तो बस साथ में जो है ना हमने खाना वगैरह खाया। और यहाँ पे जो है ना बच्चे बैठ के खाना खा रहे हैं और साथ साथ जो है ना इनकी गुफ्तगू बस जारी है। और यहाँ पे अयान की जो है ना थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं थी, तो इसलिए वो जो है ना वो खाना नहीं खा रहा। उसको मैंने बाद में जो है ना चाय ब्रेड वगैरह जो है ना मैंने इसको दे दी थी। और यहाँ पे रात का टाइम है तो मैंने जो है ना अपना सारा खाना खाने के बाद किचन वगैरह क्लीन किया, बर्तन जो है ना धोए मांजे। और उसके बाद यहाँ पे ये कप मैं आपको दिखा रही थी कि जो है ना अभी मुझे लगता है 1-2 वीक पहले ही लेके आए हैं, तो मेरे बेटे ने इसका जो है ना बस बॉल के साथ खेल रहा था कमरे में, तो इसने जो है ना तोड़ दिया। यहाँ पे हमारा किचन भी जो है ना ऑल डन हो चुका है, मतलब सारी क्लीनिंग हो चुकी है। बस आज का vlog यहीं पे एंड करूँगी। अच्छा लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for.